अल्विदा अटल देश ने आज सबसे बड़े राजनेता, महान कवी, साहितकार और अपने पूर प्रधानमंत्री को खो दिया है भारतीय राजनीती के भीश्म पितामह, सियासत के अजात शत्रू और लोकतंत्र के धुरुवतारा अटल अब हमारे बीच नहीं है प्रधानमंत्री बनने से पहले अटल विहारी वाजपई का सबसे ही आदगार इंटर्व्यू हम आपको दिखाने जा रहे हैं कॉंग्रेस नेता राजीव शुकला के सवालों का अटल जी ने कैसे जवाब दिया था, देखिए नमस्कार, आज हम आपकी मुलाकात करा रहे हैं एक ऐसे राजनेता से जो पिछले कई दर्शकों से विपक्ष की राजनीत के शीर्स पर है और आज जब लोगसभा चुनाओ की तैयारियां शुरू हो गई हैं तो एक बड़े राजनीतिक दल्ने उने अपने भावी प्रधान मंतरी की रूप में पेश किया है आप समझ गए होंगे कि हम बात कर रहे हैं बीजेपी लीडर और लोगसभा में विपक्ष के नेता अटल बिहारी वाचपेई की पिछले तीस साल से आप अपोजीशन में अगर धाई साल छोड़ दी जाएं जनता पार्टी की सरकार के जब आप विदेश मंतरी थे बोर नहीं हो गए हैं आप उजिशन में रहते रहते हैं नहीं बोर ओने का तो सवाल लिए बोर अगर होता तो में राजनी से चला जाता कोई और काम करता, कोई और धन्दा गोश्टा अभी बीजेपी ने आपको प्राइम मिनिस्टर अपना एनॉंस किया कि अगर पार्टी सत्ता में आई तो आप प्रधान मंत्री बनेंगे आपको कैसा लगा? नए इसके गोश्णा नहीं होना चाहिए दे पार्टी को से नुकसान हुआ ऐपको फायदा होगा इस गोश्णा से? पार्टी ने तो लाब के लिए गोश्णा किया क्या लाब हो सकता आपको प्रधान मंत्री घोश्ट करने से पार्टी को? यह मैं उसका विश्ण नहीं करना चाहता है लोगों की मानना है कि अगर बीजेपी की दो सो सीट भी आई या कुछ सीट में कम रह जाती हैं तो अगर अटल बैरी बाच पर या आगे हैं तो चंशेखर भी उनको सपोर्ट कर देंगे एंटी रामराव भी सपोर्ट कर देंगे उनके नाम पर तमाम ऐसे लोग जो उतना ज़्यादा कटर रूप से बीजेपी के खिलाफ नहीं हैं वो सपोर्ट कर देंगे सायद यही फायदा लेने के लिए आपका नाम उचाला गया नहीं मैं इस बारे में कुछ कह नहीं सकता है पार्टी ने जरूर को सोच समझ के मेरा नाम आगे बढ़ाया है अब वो सोच कहां तक सही साबित होता है यह तो बविशी बताएगा पार्टी के कई लोगा उनको बात पसंद नहीं आती जितनी आपकी दोस्ती नर्समाराव से अडवानी जी को उतनी दोस्ती नहीं है मैं पार्टी से पूछ कर दोस्तिया नहीं करता हूँ अब पार्टी को आपती नहीं होना चाहिए आपकी किताब के विमोचन धुबी आपने नर्समाराव से कर वा है हाँ کیونकि मैं चाहता था कि नर्समाराव जी का जो साहतेकार का पक्ष है वों लोगों के सामने आया है लोग कहते हैं कि यह पहली बार है कि लोग सबा में प्रधान मंत्री और लीडर अपोजिशन कितनी दोस्ती है भारती राजनीत में हम एक दूसरे को शत्रू मान कर चले है यह ठीक नहीं है पोलिटिकल एड़़सरी होते हैं यह नहीं होते है अभी अभी थोड़ी देर पहले मैं प्रधान मंत्री पर जबरतस थंबला करके आया हूँ नूरा कुस्ती लोग मानते हैं से कि मुस्कराते रहते हैं अपस में फिर खड़े होके बोल देते हैं क्या आप मुस्कराई मी ना क्या लोक तंत्र में मुस्कराना भी जुर्म है? उन्होंना आपको गुरू भी कह दिया है? वो तो व्यंग में कह रहे थे और मैंने उसका जवाब दिया वो भी आपने सुना होगा क्या जवाब दिया आपने? मैंने कहा कि आजकल गुरू तो गुरू रहे जाते हैं और चेले शक्कर हो जाते हैं और गुरू की जरुवत नहीं है गुरू घंटाल की जरुवत है जो मैं नमें बन सकता हूँ और नरसिगरावजी बन सकते है तो गुरू घंटाल कौन इंडियन पॉलिटिक्स में आप खोजिए, पता लगाईए चंद शेखर भी आपको गुरू कहते हैं, इस अब आपको राजगुरू बनाना चाहते हैं, क्या है यह हमें बना रहे हैं, यह बाद सही है अठेजी, जिस तरह से नर्समाराओ से आपकी दोस्ती है, अगर कभी कोई ऐसा मौका आया कि नर्समाराओ और बीजेपी की कोई कोलेशन गवर्मेंट बनने का उसारा है, तो बनाएंगे आप हमने इस सवाल पर अभी तक कोई विचार नहीं किया है, नहीं मुझे इस तरह की कोई संभाव ना दिखाई देती है तो आपके लहाद से बीजेपी और कॉंग्रेस का कोई कोलेशन नहीं हो सकता भारती जनता पार्टी की सारी रलाई कॉंग्रेस के खिलाब है, कॉंग्रेस से गड़बंदन के पृष्णी है एक कंफूजन आपके बारे में बहुत है, कि आप उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, कि मद्डर प्रदेश के रहने वाले हैं, कभी आप गौलियर से चुनाव लड़ते हैं, कभी विद्शा से, कभी लखनयू से, कभी कहीं से नहीं हमारा पैत्र गाउं उत्तर प्रदेश में है लेकिन पिता जी गाउं छोड़कर अंग्रेजी पढ़ने के लिए आगरा चले गए थे पहरे इटावा में पढ़े पहरे आगरा में पढ़े फिर उन्हें ग्वालियर में ग्वालियर में सर्विस मिल गई थी तो मेरा सिंधिया दरबार में नोकरी करते थे जिया राज की शिक्षा सेवा में थे और बड़े प्राक्रमी प्रुश थे तो उसी सिंधिया परवार के बेटे के खिलाफ आप चनौ लड़के गौलियर से नहीं बेटे को मैंने बारती जनसंग में शामिल भी कराया था बेटा पहले 156 से एक उपचुनाव में वहां से लड़ा था हार गया था मगर बहुत अच्छे मज़े वोट मिली थे बीजेपी मकेले आप ऐसे लीडर हैं जिनके बारे में मुसलिम्स को थोड़ी से उम्मीद है नहीं असा नहीं है उन में गलत फहमी है कुछ हमारे विरोधियों ने गलत फहमी पैदा किये कई परदेशों में हमारी सरकार चल नहीं है पहले भी बनी थी कहीं मुसल्मानों के साथ बेह दबाओ नहीं हुआ आप क्या कहने उत्तर प्रदेश में आपकी सरकार थी और बाबरी मस्जट तूट गई बाबरी मस्जट तूट गई ये बात सच है हमारी सरकार थी ये भी सच है मगर कॉंग्रेस की सरकार होते हुए श्रीमती इंद्रा गांदी की हत्या हो गई तो क्या इसके लिए कॉंगरिस की सरकार को दोश्ट दिया जाएगा लेकर कल्यान सिंह तो कहते हैं कि मेरी मर्जी से हुआ आप तो क्रेडिट लेते हुआ क्रेडिट अगर मिलना है तो कौन नहीं लेना चाहेगा राजनीत में तो credit लेने के लिए सबी आतुर रहते आपको याद होगा जिस दिन धाचा ढाया गया मैंने वक्त भी दिया था और मैंने कहा था कि अच्छा नहीं हुआ लेकिन दो दिन बाद फिर आपका stand थोड़ा सा नरम पड़ गया नहीं इसलिए stand नरम पड़ गया कि पार्लमेंट में भैस हुई और मैंने सब दलों के सदस्यों को सुना और तो मुझे लगा कि यहां अपने गरिबान में मूँ डाल कर देखने के लिए कोई तया नहीं है तो मैंने थोड़ा सा stand बदला यह सच है लेकिन आप कहते हैं मुसल्मानों के सदस्यों रक्षर देंगे लेकिन दूसरी तरह आपका शिव सेना से तालमेल है बाल ठाकरे के भाशना आपने सुने हैं बाल ठाकरे क्या बोलते हैं इसकी तरह आप ज़्यादा ध्यान मत दीजिए महराट की सरकार क्या करती है इसको जड़ा गोर से देखिए मतलब बाल ठाकरे क्यों सीरिसली नहीं लेना चाहिए यह मैं नहीं कहता आप मीडिया वाले उनकी उप्यक्षा तो कर नहीं सकते तो इसलिए मुझ से क्यों कुछ कहलवाते है इधर आपने देखा होगे बीजेपी भी बिल्कुल कॉंग्रेस की तरह बहेब कर रही है उनकी जितनी भी सरकारे है वहाँ भी करप्शन के चार्जेज हैं आपस में लड़ाई है डिसिजन्स एक्टिविटीज हैं मार धार जिस तरह से गुटबाजी कॉंग्रेस के अंदर है और जिस तरह की पॉलिटिक्स कॉंग्रेस के अंदर बिल्कुल बीजेपी उसी रास्ते पर जा रही है बिल्कुल उसी रास्ते पर जा रही है यह पर मैं नहीं माम साँ अभी गुजरात में जो कुछ हुआ बल्कुल कॉंग्रेस की तरह नहीं था? नहीं एक दुश्टी थे तो कॉंग्रेस से भी एक कदम आगे था जब मैं वहां गया और मैंने जाकर उनसे बात पाचीत की तो मुझे लगा कि बहुत चोटी बातों को लेकर इतना बखेडा खड़ा हो गया है तिल का ताड़ बना दिया गया है मुखे रूप से शिकायत ये थी कि हमें कोई मिलता नहीं है हमारी कोई संता नहीं है इसी जित करनें बीजेपी को तो अनुशासन पार्टी माना जाता सबसे जाता ही कहा जाता कि अनुशासन के मामने बीजेपी नंबर वाने लेकिन तो कांग्रेस से बहुत आगे निकल गी अनुशासन हिंता का उधारन गुजरात में हुआ है जो बड़ा दुर्भागे पूर्ण हैं लेकिन बाद में पार्टी ने अपने अनुशासन का परिचे दिया वो लोट आए और अब वहां मिलकर काम कर रहे हैं इसकी क्या बज़े रही कि वगेला ने अडवानी जी की बात नहीं मानी आपकी बात मान ले नहीं ऐसा नहीं है वगेला जी से बात चीज चल रही थी उसमें ऐसा लगा कि वहां जाकर किसी को बात करना चाहिए तो ये काम मुझे सौपा गया अब उन्होंने बात मान ली ये अच्छा किया कहते हैं गुजरात क्राइसिस के बाद अटल बिहारी बाचपी का कद बढ़ा है अडवानी की का कद कम हुआ है जी नहीं ये तो मीडिया कद नापती रहती है मेरे पास नापने का कोई गज नहीं है और मैं इस तरह से विश्वास करता हूँ अडवानी जी हमारे राष्ट्री अध्यक्षा है एक लोगों के मनमी रहता है कि एक डियो जो है अटल बिहारी अडवानी सिर्फ इसको प्रमोट किया जाता है इसको ट्रियो में नहीं बदलने दे रहे हैं कि अटल बिहारी अडवानी और जोशी तूटे हुए तारों से पूटे वासंती स्वर पत्थर की छाती में उगाया नवंकुर जरे सब पीले पात कोयल की कोक रात प्राची में अरुनिमा की रेक देख पाता हूँ गीत नया गाता हूँ इसका दूसरा है अंते में तूटे हुए सपने की सुने कौन सिसकी तूटे हुए सपने की सुने कौन सिसकी अंतर को चीर विथा पलकों पर ठिटकी हार नहीं मानूँगा, रार नहीं ठानूँगा, काल के कपाल पर लिखता, मिटाता हूँ, गीत नया गाता हूँ, गीत नया गाता हूँ जब आप लिखते हैं तो कुछ एकाकीपन का भाव रहता है या कभी अकेला महसूस करते हैं इसलिए लिखते हैं हाँ, अकेला महसूस तो करता हूँ, भीड में भी अकेला महसूस करता हूँ शादी क्यों नहीं किया अपने? गटना चक्रैसा चलता गया कि मैं उसमें उलश्टा गया और विवा का मूरत नहीं निकला कोई अफेर भी कभी नहीं हुआ जिन्दगी में? अफेरों की चर्चा नहीं की जाती है, सारजेने क्रूपते हैं हमेशा से एक विवाद रहा है आपके बारे में कि RSS से आपका कहीं न कहीं थोड़ा बहुत मन मुटाओ चलता रहा और जो हार्ड कोर RSS के लोग हैं आपके खिलाफ रहें क्योंकि आप RSS की बैक्राउंड से नहीं आते हैं RSS के साथ मेरा बहुत गहरा संबद है और कुछ मुद्दों पर मतवेद होते हुए भी मैं समझता हूँ कि एक ऐसा संगठन है जिसमें निस्टवार्थी लोग है और जो देश के निर्मान में एक रचनात्मक भूमी का निभा रहे है वो कौन से मुद्दें जिन पर मतवेद है आपका RSS है अब उनकी साजने करूप से चर्चा करना इस समय ठीक नहीं है कुछ इशारा तो कर सकते है तो यह आवश्यक नहीं है मतवेद ऐसे नहीं कि मैं अपने लिए ऐलग रासता खुझ लेता अगर मतवेद इतने गहरे होते और इतने टीवर होते तो मेरा RSS में रहने का सवाली पेदा नहीं होता कहीं मुस्लिम्स को लेकर तो नहीं जो उनकी अप्रोच है और आपकी अप्रोच है दोनों में काफी फरक हो बात किस तरह से की जाती है इसमें भी कभी कभी अंतर होता है कहते हैं कि RSS के प्राइम मिनिस्टर एडवानी जी है और BJP के प्राइम मिनिस्टर कंडियर टथल जी है यह तो शुकला जी का कथन है जिसमें कोई सचाई नहीं है RSS वालों ने इसका इंडॉर्समेंट कर दिया आपके कंडियरेचर का मैंने ही समझता कि किसी एंडॉर्समेंट की जुरुत है रिमोट कंड्रोल तो उन्हीं के पास रहता BJP का यह नहीं किसी के हाथ में हमारा कंड्रोल लही है हम स्वेम अपनी पार्टी चलाते हैं हम परामर्श लेते हैं सला लेते हैं वो बात अलग है अच्छा आपने अभी एक इंटेविव में कहाई कि आप मद्य हमारगी हैं तो आप वैसी कोई पार्टी को नहीं चुल लेते जो सच बच मद्य मारगी हो नगी मैं मैं मानता हूँ कि भारति ज्यंता पार्टी एक मद्य मारगी है बीजेपी को मध्यम मारगी पार्टी मानने का जवाल नहीं है, हम मध्यम मारगी हैं, क्योंकि हम समन्वे में विश्वास करते हैं, भारती संस्कृती समन्वे वादी संस्कृती है अटल जी बेबाक थे, जिन्दा दिल थे, स्पष्ट वक्ता थे, जब तक प्रधान मंतरी नहीं बने थे, लोगों से खूब घुलते मिलते थे, लेकिन जब वो प्रधान मंतरी बने तो इस बात को लेकर काफी दुखी हो गए थे, कि सुरक्षा की वज़े से वो आम लोगों क के साथ उस तरह नहीं मिल पा रहे थे, जैसा उनका व्यक्तित्व था, जिस तरह से मिला करते थे, अटल जी से जब बात शुरू हुई, तो उनके दिल की ये बात उनकी जुबाँ पर आ गई, पीम बनने के बाद हमने एक बार फिर उनसे बात चीत की, मगर कुछ नए सवाल तो आईए मिलते हैं भारती जनता पार्टी के पहले प्राइम मिनिस्टर अटल विहारी वाच पेज, जो जितना उंचा उतना ही एकाकी होता है, हर भार को स्वैमी ढोता है, चेहरे पर मुसकाने चिपका, मन ही मन रोता है, जरूरी ये है कि उंचाई के साथ विस्तार भी हो धर्ती को बौनों की नहीं, उंचे कत के इंसानों की जुर्ष है, इतने उंचे के आस्मान को छूलें, नए नक्षत्रों में पृतिबा के बीज बोलें, किन तो इतने उंचे भी नहीं कि पाउं तले दू भी न जमें, किन तो इतने उंचे भी नहीं कि पाउं तले दू भी एलेपन का सन्नाटा मेरे प्रभू, मिझे इतनी उचाई कभी मत देना, गेरों को गले न लगा सकूँ, इतनी रुखाई कभी मत देना. अटल जी, इतने दिन अपोजीशन में रहने के बाद, अब आप हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं, आपको कैसा महसूस हो रहा है? कुछ आटपटा सा लग रहा है. क्यों आटपटा को लग रहा है? कई कारण है, जनादेश मिला है, मगर इस पष्ट नहीं है. अन्नी दलों की ठुलना में हमारी स्थिती बहुत अच्छी है. लेकिन इतनी अच्छी नहीं है, कि हम अपने बल पे सरकार बना सकें. इसलिए, एक और सीमाओ का एहसास है, और दूसरी और अफसरों की भी अनभूती है, इसलिए, मिली जुली भावनाए है. क्या बहुमत साबित करने के प्रेट कोई शंका है? बहुमत जुटाने का प्रयास किया जा रहा है. हमने एलान किया है कि हम बहुमत के लिए अनैतिक तरीके नहीं अपनाएंगे. यानि कि जोड़ तोड़ नहीं करेंगे? नहीं, जोड़ तोड़ा लगे. हार्स ट्रेटिंग नहीं करेंगे? जी, नहीं, खरीर फरोगत का काम नहीं होगा है. देश की स्तिती को देखकर, संसद में सभी दलों का जो स्वरूप है उसका ध्यान करके, अगर संसद के सदस्य अपने विवेक से नतीजे पर पहुँशते हैं, कि भारती जनता पार्टी के पक्ष में जनादेश गया है, इन्हें ऐसे वाकाई का उसर दिया जाना चाहिए, तो मुझे लगता है कि फिर हमें अपना बहुमस्तित करने में कठिना ही नहीं होगी. लिकना अभी जो इस्तिति उसमें लगता है कि नेशनल फ्रंट, लेफ्रंट के साथ कॉंग्रेस भी चली गई, और भी जो रीजनल ग्रूप से नहीं सबने एलान कर दिया आप उनके साथ हैं. ऐसी इस्तित में आपको नहीं लगता है कि एक बड़ा कठिन इस्तिती पैदा हो गई है और बड़ा मुश्किल है बहुमस्तित करना. नहीं, जहां तक अन्य दलों का प्रश्ण है, वहां इस्तिती गत शील है, चलाए माने हैं. विशेश कर ये बाद कॉंग्रेस पर लागू होती है. सुबह कुछ रंग दिखाई देता है और शाम को किसी दूसरी दिशा का संकेत मिलता है. मैं नहीं समझता कि किसी दलने अभी अंतिम तोर पर निर्णे किया है. कॉंग्रेस से अप्स्टेन होने की उमीद है आपको या उनके कुछ M.P. अंतरात्मा की आवाज पर आपको वोट कर देंगे? मुझे इस बात का वरोसा है कि अंततो गत्वार लोकसभा का सदस्य अपने विवेक से काम लेगा और जो कुछ देश के हित्में, लोकतंत्र के हित्में उचिस समझता है वो करेगा. इक उस पर तो हिप लागू होता है पार्टी का? हाँ विप है, विप तो अपनी जगह है, कानून भी बने हुए है, और कानून एक तिहाई सदस्य अगर एकत्र हो जाएं, तो उने दूसरे रास्ते पर चलने की भी अनुमती देता है. नरसी मौराओ जी ने तो आपको अपना गुरू का है, तो अपने चेली की मदद क्यों नहीं लेता है, वो साहित ते चरचा थी, राजनीत का खाड़ा नहीं था. उनसे मदद की कोई उम्मीद नहीं है? नहीं सवर्तन उनसे इस अरत में माँगा भी नहीं गया है, यह हम जरूर चाहते हैं कि जो लोग सवा का द्यक्ष हो, वो सर्वसम्मती से चुना जाए, चुनाओं में उसका विरोध नहो, निरोध चुनकर आए और शपक्षता से अपने करतवे का पालन करे, आज नरसिंग कांग्रेस का जोएंट कंडिडेट होगा, यह हैं ऐसा मैंने सुना है, आज की स्थितिय यह है कल क्या होगा पता नहीं, तो उस कंडिडेट को आप सपोर्ट करेंगे या अपना एक नया कंडिडेट आप देंगे, यह तो हम उसी समझते है करेंगे, अभी भी मैं उम्मीद क करता हूं के शरी शिवराज पार्टिल के नाम पर सर्वसम्मती हो जाएगी, आप उनके नाम का समर्तन कर रहे हैं, अगर कॉंग्रेस पार्टी उनका नाम लाती है, तो हम उसका समर्तन करेंगे, अगर कॉंग्रेस पार्टी उनका नाम लाती है, तो हम उसका समर्तन करेंगे कि कोई भी सरकार सत्ता में आने के बाद उसकी उपेक्षा नहीं कर सकते हिंसा बढ़क रही है भारत की फोच को वापस बुला लो दिल्ली की फोच को वापस बुला लो यह मांग हो रही है एसपी की हत्या कर दी गई कहीं सांपरदा एक तनाव भड़क गया है अब असम की स्थिति को काभू में लाना असम सीमा प्रदेश है यह बहुत जरूरी है दोसरी और पाकिस्टान तोला हुआ है क пошमीर में चुनाव नो होने पर हम चुनाव के पक्षुमा नहीं थी हमने का था कि चुनाओ के लिए परिस्तिती अनकूल नहीं है लेकिन एक बार जब सरकार मने फैसला कर लिया कि चुनाओ का प्रिक्रीय आरंब हो गई तो सता समानने के बाद हमनें यह नहीं सोचा कि हमने पहले क्या कहा था और हमें कैंसर होई उपनाना चाहिए हमने का कि जो एक नीटी तेह हो गई है उस पर हम दर्ता से चलेंगे और पाकिस्तान के दबाव में आकर हम कश्मीर में चुना और रोक दें ये इस्तिती कभी नहीं आने दी जाएगी तो कश्मीर का मामला भी है जिसको प्राथविकता देना पड़ेगी कश्मीर के मानले में धारा 370 के बारे में क्या करता है धारा 370 एक गहुण प्रश्ट है मुख्य प्रश्ट नहीं है मुख्य प्रश्ट नहीं है आतंकवाद को दबाना आतंकवाद को परास्त करना और कश्मीरी जनता का विश्वास प्राप्त करना 370 अगर कश्मीर के लोगों को ठीक तरह से समझाया जाए तो आम आदमी उसका विरोध करेगा ऐसा में नहीं समझता आर्थिक नीती क्या होगी? जो नर्समाराव सरकार की या मनमौन सिंग की आर्थिक नीती थी उस पर आप कायम रहेंगे या कुछ बदलाओ करेंगे? नहीं नहीं हमने चुनाव गोशना पत्र में अपनी आर्थिक नीती का विस्तार से वेवरन दिया हुआ है कोटा परमिट राज के हम खिलाफ हैं और हम आर्थिक शेत्र में परतियोगता को बढ़ावा देना चाहते हैं लेकिन अभी तक देश का आर्थिक वातावन ऐसा था कि जिसमें उद्योगों को संरक्षन था अब उद्योगों को परतियोगता के लिए विश्व परतियोगता के लिए तयार करना है विश्व परत्यों क्या मतलब कि MNCs को, Multinationals को उसी तरह आने जी जाएगा? कुछ क्षेत्रों में तो अभी भी बवराश्ट्री कंपनियां काम कर रही हैं. कुछ क्षेत्रों में बवराश्ट्री कंपनियों को लाना हम पसंद करेंगे. इन्फ्राइस्ट्रक्चर की चेत्र में, हाई टेक के चेत्र में, निर्यात के बढ़ावे के चेत्र में. और लेकिन भारत के उद्योगों को विश्व परत्योगिता के लिए इस अर्थ में तयार करने की बात मैं कह रहा हूँ, कि हमारी कंपनियां, बहुराष्ट्रे कंपनियां जैसी विक्सित हो सकें, अच्छा माल बना सकें, और कीमतों की दिष्टी से उनके टक्कर में ठहर सकें. इस तरह का बात है, उनके बनाना जरूरी है, और थोड़े दिन इस दिष्टी से भारती उद्योग को प्रोसाहित करने की आवश्च वक्ता है. जो पहले से प्रोजेक्ट हैं चल रहे हैं या जिनको फाइनल कर दिया था पिछली का मिन्ड उनका रिवीव होगा? जी नहीं. आम तोर पर उने काम करने की जाज़त होगी, काम करने की चूट होगी, उनके बारे में नए से विचार करना जरूरी नहीं होगा. विदेशनीत में कोई फरक करेंगे वैसी रहे गए? नहीं विदेशनीत में जादा फरक रहे होगा. और बिरोक्रेसी के बारे में? बिरोक्रेसी कोछ ठीकरना है. लगन सरकार तकड़ी हो, बहुमत हो तो ठीक होगी. मुसलिम्स को काफी एक तरह से द्हसत या गलत फहमी या भै है इस बात का की भाचपा की सरकार आ गई, पता thest की होगा उनके लिए. तो मुसलिम्स के बारे में क्या रोख रहगा इस सरकार की? नहीं, आप तो किसी तरह का भय या भ्रह्म नहीं होना चाहिए। आकर चार प्रदेशों में हमारी सरकारे चल लए है। केंदर में भी हम लोग सत्ता में भागीदार रह चुके हैं। एक असाम प्रदाइक राज्य के आदर्ष में हमारी अटूट निष्ठा है। भारत एक बवधर्मी देश है। या एक किताब, एक पैगंबर या एक देवता को मानने ता नहीं मिली है। तो इस आधार पर हमारे मुस्लिम इत्रों के मन में कोई भर्म नहीं होना चाहिए। भारती जंतापाटी के शासन में उन्हें पूरा सन रक्षन मिलेगा। भारत के नागरिके नाते। उनके साथ न्याय होगा। उन्हें प्रगती के समान आउसर मिलेंगे। एलग-ठलक्यों बनाई हुए है यह स्मज नहीं अ इसी परिस्त्तिती उठपन होना चाहिए हुआ है वोग अपने को अलग-थलक्यों बनाई हुए है कि मेरी समझ में नहीं हाता है रिकिन हम मसल्मान के ओर ह recogsकता है लेकर आम मुसलमान की वह हिद में नहीं है जिस तरह से कहती है कि कम्नल फोर्सेज इनको रोक दिया जाए और यह सरकार एक तरह से सामपरता एक्ता पो क्यादतार सरकार है इसलिए बीजेपी को रोकने के लिए हम तניםधं को एक जूट हो जाना चाहिए सरकार को गिराना चाहिए तो एक मुसल्मान कोई ध्यान में रख कियों लोग बात कहते हैं जी हाँ यह सही है मुसलिम वोट बैंक पर उनकी नजर है लेकिन न वो मुसल्मानों का भला कर रहे हैं न देश का भला कर रहे हैं अगर इस देश में हिंदू साम प्रतायक हो गया तो सेक्विलर वाद कैसे बचेगा मैं कोई जिनों से लगाता रही है यह राग आला आप ते हुए सुन रहा हूँ और कोई उनके पास विधाय क्या रचनात मकार कम नहीं है भाज़पा को रोको क्यों रोको क्या भाज़पा को मत नहीं मिले है क्या लोगों ने भाज़पा का साथ नहीं दिया उनसे ज्यादा साथ दिया है उन्होंने तो जो जमगड बनाया है वो चुनाओ जीतने के बाद बनाया है अलग-अलग वो चुनाओ लड़े थे एक समान कारिकम भी नहीं था और अभी भी हो कब तक साथ रहेंगे नेतरत्य की जिस तरह से छीना जप्टी हुई है तो इस इस्थिति में भारती जनताप पार्टी एक इस्थाइत्यों का तत्व है एक बड़ी पार्टी है, संगठित पार्टी है कुछ और पार्टी हमारा साथ दे रही है हमें थोड़ा सा समरसन और मिल जाए तो हम इस्थाइ सरकार दे सकते हैं और जवाब दे सरकार दे सकते हैं अभी सारी सिक्योर्टी, सारा ताम जाम, सारे बंधन, मुलाकातियों की भीड इतना सब हो गया है तो इसमें आप बंदे बंदे नहीं मैसूस करते हैं मैं बहुत बंदा हुआ नवाओ करता हूँ आप एमोशनल हो रहे हैं मैं जब से आया हूँ तब से ये कह रहा हूँ कि भई भई इतनी सिक्योर्टी की क्या चगड़त है रास्ते बंदे सड़के सुमसाने ऐसा लगता जैसे हरताल हो गई हो देशवासी इतनी दूर खड़े कर दिये जाएं हमारे अपने कारकरता हमारे अपने लोग पास ना सकें उनको समझाना भी मुश्किल है उचित प्रबंद ठीक है उसमें दिखावा बहुत कम होना चाहिए और थोड़ा सा बगवान पर भी बरोता होना चाहिए